इमरान सैफी उत्तर प्रदेश न्यूज एक्सप्रेसवे में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करने जा रहे हैं गंगा एक्सप्रेसवे प्रोजेक्ट के बारे में और आज हम आपको संपूर्ण जानकारी देंगे गंगा एक्सप्रेसवे मेरठ जिले के बारे में। आज हम आपको बताने जा रहे हैं गंगा एक्सप्रेसवे मेरठ जिले में कहां से शुरू किया जाएगा। गंगा एक्सप्रेसवे उत्तर प्रदेश के सीएम श्री योगी आदित्यनाथ जी का एक Dream प्रोजेक्ट है। थोड़ी हम इसकी हिस्ट्री पे थोड़ा प्रकाश डालेंगे। ये गंगा एक्सप्रेसवे 2019 कुंभ के मेले में योगी आदित्यनाथ जी ने इसकी घोषणा की थी और जमीनी स्तर पर इसको लाने के लिए उत्तर प्रदेश के सीएम श्री योगी आदित्यनाथ जी निरंतर इस पर कार्य करते रहे और यूपीडा को निर्देश दिए कि हमें 2024 तक इस गंगा एक्सप्रेसवे का निर्माण कर कर इसको संपूर्ण करना है और इसके लिए यूपीडा कंटिन्यू वर्क कर रहे हैं, क्योंकि इस गंगा एक्सप्रेसवे को उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा एक्सप्रेसवे माना जा रहा है। और इस गंगा एक्सप्रेसवे के बनने से और गंगा नदी के तट से 10 किलोमीटर आउट से ये गुजर रहा है। इसको, इस गंगा एक्सप्रेसवे को गंगा नदी से गंगा नदी तक मिलाने की योजना उत्तर प्रदेश के सीएम श्री योगी आदित्यनाथ जी ने बनाई है और उसी के बेस पर वर्क चल रहा है। अब हम बात करते हैं कि इस गंगा एक्सप्रेसवे को मंजूरी मिलते ही इसका सर्वे फाइनल कंप्लीट करने के बाद, सभी प्रक्रिया फाइनल होने के बाद अब ये मेरठ जिले के अंदर गंगा एक्सप्रेसवे मेरठ बुलंदशहर राष्ट्रीय राजमार्ग एनएच तीन सौ चौंतीस नियर बिजोली गांव से इसकी शुरुआत की जा रही है। दोस्तों, नियर बिजोली गांव से इसकी शुरुआत की जा रही है और एनएच तीन सौ चौंतीस मेरठ टू बुलंदशहर जो राष्ट्रीय राजमार्ग है उससे इसे कनेक्ट कर दिया जाएगा।
उसके बाद हम बात करते हैं कि इस गंगा एक्सप्रेसवे में मेरठ जिले के कितने गांव शामिल किए गए हैं। इस गंगा एक्सप्रेसवे में मेरठ जिले के नौ गांव शामिल किए गए हैं। अब हम उन नौ गांव की जानकारी भी आपको दे देते हैं, अगर आप किसान भाइयों को नहीं पता हो वो गांव कौन-कौन से हैं। सबसे पहले हमारा गांव आएगा मेरठ बुलंदशहर राष्ट्रीय राजमार्ग एन एच तीन सौ चौंतीस के दोनों तरफ कौन-कौन से गांव स्टार्टिंग हो रही है और दोनों गांव के बीच में से ये गंगा एक्सप्रेसवे स्टार्ट किया जा रहा है। सबसे पहला गांव है धनोटा, उसके बाद है आपका दूसरा गांव है बिजोली, तीसरा गांव है गोविंदपुरी और चौथा गांव है खड़खड़ी और पांचवा गांव है बधौली और छठा गांव है अतराड़ा और सातवां गांव अटोला और आठवां गांव आपका साफियाबाद लोटी और नौवां गांव है आपका नित्यानंदपुर। ये वो गांव हैं जिन गांव की जमीन में गंगा एक्सप्रेसवे होकर गुजरेगा। इन नौ गांव की जमीनों का भूमि जो सरकार करेगी, तीन सौ से ज्यादा किसानों की जमीन इस गंगा एक्सप्रेसवे में जा रही है। और महत्वपूर्ण चीज बता देता हूं, इस गंगा एक्सप्रेसवे में मेरठ जिले की भूमि खरीद की प्रक्रिया प्रारंभ कर दी गई है। इस मेरठ जिले के अंदर आपका गजट जारी कर दिया गया है, आपत्ति लगा दी गई है और आपत्ति लगाने के बाद इस गंगा एक्सप्रेसवे में ये पूरी की पूरी जो कमान सौंपी गई है उत्तर प्रदेश के सीएम और यूपीडा के सीईओ अवनीश कुमार अवस्थी ने जो कमान दी है मेरठ के जिला जो डीएम है के बालाजी को उनकी कमान सौंपी गई है इस भूमि अधिकरण की, और एसडीएम इस पर वर्क कर रहे हैं और आपके, आपके जो भूमि अधिकरण अधिकारी है आपके वो भी इस पर निरंतर कर कर इस पर कार्य कर रहे हैं। और जो आपकी <clears throat> इसके अंदर जितनी भी आपत्ति लगाई गई है उनका निपटारा किया जा रहा है, क्योंकि इस गंगा एक्सप्रेसवे में भूमि अधिकरण की प्रक्रिया प्रारंभ होनी है और उत्तर प्रदेश के सीएम श्री योगी आदित्यनाथ जी ने इस गंगा एक्सप्रेसवे को मैं भूमि अधिकरण के लिए सिक्स मंथ यूपीडा को दिए हैं और यूपीडा ने हर जिले को अधिकारी को कमान दी है कि हमें बहुत ही जल्द इस गंगा एक्सप्रेसवे में भूमि अधिकरण कर ली जाए।
दो बात आती है, आपने बहुत सारे उत्तर प्रदेश के अंदर एक्सप्रेसवे बनते हो देखा होगा, उन पर बहुत सारी अड़चने आती है क्योंकि उनमें भूमि अधिग्रहण की जाती है। मैं अधिग्रहण का नाम इसलिए ले रहा हूं क्योंकि इस गंगा एक्सप्रेसवे में जो मास्टर प्लान बनाया गया है उत्तर प्रदेश के सीएम श्री योगी आदित्यनाथ के द्वारा, और इस गंगा एक्सप्रेसवे में जमीन का भूमि अधिग्रहण नहीं होगा, सीधे किसानों से एक हाथ में किसानों को पैसा दिया जाएगा और दूसरे हाथ में किसानों से जमीन ली जाएगी। एक हाथ में लो, एक हाथ में दो। इसमें सीधे सरकार बैनामा करेगी किसानों का भूमि को लेकर, और किसानों का सर्किल रेटों के अकॉर्डिंग जो सरकार किसानों को दे रही है, सर्किल रेट का चार गुना बढ़ाकर किसानों को मुआवजा दिया जाएगा। इसी कारण जो आपत्ति लगाई गई है इस गंगा एक्सप्रेसवे में सर्किल रेटों को लेकर लगाई गई है, और प्रेजेंट में इस वक्त गंगा एक्सप्रेसवे का सर्किल रेट बढ़ा दिया गया है सरकार ने, और बहुत ही जल्द इस इसकी घोषणा होने वाली है। तो दोस्तों, इस गंगा एक्सप्रेसवे का शिलान्यास 2021 जून के माह में उत्तर प्रदेश के सीएम श्री योगी आदित्यनाथ जी, हमारे देश के माननीय श्री प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी और यूपीडा के सीईओ अवनीश कुमार अवस्थी जी और परिवहन मंत्री नितिन गडकरी जी इसमें उपस्थित हो गए, और मेरठ के डीएम, आपके सभी अधिकारी, राजनेता सभी इसके अंदर उपस्थित होकर गंगा एक्सप्रेसवे का शिलान्यास 2021 जून के माह में किया जाएगा। उससे पहले पहले इस गंगा एक्सप्रेसवे में भूमि अधिग्रहण की प्रक्रिया समाप्त कर कर किसानों को मुआवजा देकर इसका शिलान्यास की तैयारी में शुरू हो जाएगा। तो दोस्तों, ये है गंगा एक्सप्रेसवे की मेरठ जिले की संपूर्ण जानकारी जो आप मैंने आप लोगों को बताई है। और नेक्स्ट हम बारह जिलों के ऊपर भी ऐसे ही वीडियो लेकर आएंगे, कहाँ पर कौन से जिले में क्या हो रहा है। फिलहाल आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए हम इजाज़त चाहते हैं। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।